हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, पेट्रोल की छुट्टी करने और इंडियंस के दिलों में राज करने आ रही है Ola Electric Scooter. और देखिए, ये स्कूटर इतना ज़्यादा खास क्यों है उसके बारे में भी बात करेंगे, लेकिन आज ये जो वीडियो है खासतौर पर इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि ola ने अपने नए 10 कलर एक ऐड के थ्रू, एक वीडियो के थ्रू इंट्रोड्यूस कर दिए हैं, तो उसके बारे में डीपली बात करेंगे। लेकिन उससे पहले हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हेमंत भट्ट और आप देख रहे हैं Moto Dost.
ये सिर्फ नाम नहीं, ब्रांड है, ब्रांड।
दोस्तों, Ola Electric Scooter वो स्कूटर है जिसकी एक दिन में एक लाख बुकिंग हुई थी और ये अपने आप में ही एक रिकॉर्ड है। मुझे नहीं लगता इससे पहले किसी भी स्कूटर, किसी भी मोटरसाइकिल की एक दिन में एक लाख बुकिंग हुई होगी। सिर्फ सिर्फ चार सौ निन्यानवे रुपये देने में ये बुकिंग हो रही थी। इसके अलावा दोस्तों बात करें तो दो दस कलर आए हैं, उसके बारे में मैं आपको क्लियरली समझा देता हूँ। इससे पहले तीन कलर आए थे जो मैंने आपको बताया था और मुझे ऐसा लगा था कि सिर्फ और सिर्फ चार या छः कलर ही होंगे, इससे ज़्यादा कलर नहीं होंगे। लेकिन यहाँ पे तो टोटली ola ने गेम चेंज कर दिया और 10 कलर, मतलब 10 नए कलर इंट्रोड्यूस करे हैं और इसमें भी ग्लोसी भी है और मैट भी है। अभी ये क्लियर नहीं है कि मैट में कौन से कौन से कलर होने वाले हैं, लेकिन हाँ ये पक्का है कि ग्लोसी में 10 कलर होंगे और मैट में ये भी हो सकता है कि मैट में भी हमें प्रॉपर 10 कलर मिलें, ये भी हो सकता है कि मैट में 5 ही कलर मिले। तो दोस्तों कलर की बात कर लेते हैं। तो दोस्तों ब्लैक कलर तो आपने पहले देख ही लिया था, लेकिन उसके अलावा अगर हम बात करें तो है red, yellow, blue, purple, green, pink, white, silver, grey. अब इसके अलावा मुझे नहीं लगता कि कोई कलर बचा है। अगर कोई कलर बचा है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो यार दोस्तों सारे कलर कंपनी ने कवर कर दिए हैं और मुझे ऐसा लगता है कि ऐसा क्यों कर रही है कंपनी, ये भी मैं बता देता हूँ। देखिए कंपनी नहीं है, ऑब्वियसली बात है, तो कंपनी ये सोच रही है कि यार ज़्यादा कलरों में, मतलब एक वाइड रेंज कंपनी कस्टमर को देगी। अब इसमें से चार या पांच कलर ऑब्वियसली बात है ज़्यादा सेल होएंगे, उसके बाद जो भी फालतू के कलर होंगे, एक्स्ट्रा कलर होंगे जिनकी सेल कम होगी, उनको डिसकंटिन्यू कर दिया जाएगा, मतलब उन कलरों को बाद में बंद कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे एक एक्सपेरिमेंट की तरह इस सबको देखा जा रहा है। और यही नहीं, मैंने आपको पहले भी बताया कि ये ग्लोसी में भी मिलेंगे, मैट में भी मिलेंगे, लेकिन मैट में अभी तक ये कन्फर्म नहीं है कि चार कलर हैं, पाँच कलर हैं कि दस हैं, ये चीज़ें अभी तक कंफर्म नहीं हो पाई हैं। तो यार कलर के अलावा इस स्कूटर में और क्या खास है, तो बहुत कुछ खास है। और इसके अलावा मैं आपको क्लियरली बता दूं कि यार ola स्कूटर बेस्ड है एटेरगो ऐप स्कूटर में, जो एक नीदरलैंड की बेस्ड कंपनी है। ola का मतलब एक तरह से टाई अप है इसके साथ, और इंडिया में ये इंट्रोड्यूस की जा रही है। और इसमें दस कलर हैं, वो आपको मैं क्लियरली बता चुका हूँ। और इतना ज़्यादा, मतलब एक इंडियन इतना ज़्यादा एक्साइटेड क्यों है ola स्कूटर के लिए? देखिए पेट्रोल के प्राइस बढ़ रहे हैं तो कुछ ना कुछ तो गेम चेंजर चाहिए था, मतलब रिवोल्ट से भी बड़ा गेम चेंजर मैं ola स्कूटर को मानता हूँ, क्योंकि इसका hypercharging में, मतलब अगर इसको आप hypercharging में चार्ज करते हैं तो ये अट्ठारह मिनट में 50% चार्ज हो जाती है। और 50% चार्ज होने का मतलब ये है कि ये 75 किलोमीटर चल सकती है, मतलब 50 टू 75 पकड़ लीजिए, अपने अपने चलाने के ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन मैक्सिमम 75 और मिनिमम तो 50 होगा ही।
एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा मुझे आ रहा था कि यार ये घर में मतलब अगर हम होम चार्जिंग में इसको चार्ज करेंगे तो कितनी देर में ये फुल चार्ज या 50% चार्ज हो जाएगी। तो देखिए अभी तक ये समझ आया है कि मतलब जो चीज़ सामने आई है वो ये आई है कि साढ़े तीन घंटे में ये जो स्कूटर है वो आपका फुल बैटरी चार्ज हो जाएगा और उसके बाद आप इसको डेढ़ सौ किलोमीटर या सौ किलोमीटर चला सकते हैं। देखिए अपने अपने राइडिंग पोस्चर पर डिपेंड करता है, मतलब अगर आप स्पोर्ट्स मोड पर चलाएंगे तो ऑब्वियसली बात है ये 85 की ही रेंज देगी, लेकिन अगर आप इको मोड में इसको चलाते हैं तो 150 किलोमीटर ईजिली चल जाएगी। अब देखिए एक क्वेश्चन और भी है कि क्या इसकी बैटरी लाइफ हमारे मोबाइल जैसी ही होने वाली है, क्योंकि देखिए हमारा मोबाइल ऑब्वियसली बात है छः महीने एक साल बाद ही इसकी बैटरी बैकअप ड्रॉप होने लग जाती है, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं है। हाँ जी दोस्तों, ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पे मेरे हिसाब से जो भी चीज़ें अभी तक मैंने जो रिसर्च करी है उसके बाद जो सामने आई है वो ये आई है कि जो इसकी बैटरी लाइफ है वो अराउंड आठ साल की होती है, एट ईयर्स की होती है, और उसके बाद भी इसके अंदर नाइन्टी परसेंट बैटरी लाइफ बाकी रह जाती है। तो यार ये मेरी रिसर्च कह रही है, लेकिन बाकी चीज़ें तब सामने आएंगी जब ये स्कूटर हम मतलब मार्केट में आ जाएगा, कुछ साल इसको हो जाएंगे तो उसके बाद ही सामने आएंगे कि कितनी बैटरी बाइक पर ड्रॉप होती है और कितनी बैटरी बैकअप में फ़र्क आता है। मतलब ये सारी चीज़ें खुल के सामने आ जाएंगी। लेकिन देखिए आज की डेट में एक आम इंडियन को इस स्कूटर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि पेट्रोल सौ से भी ज़्यादा ऊपर जा चुका है। तो चलिए दोस्तों आज वीडियो को यहीं पे अंत करते हैं, समाप्त करते हैं। अगर मेरा कंटेंट आपको वैल्यूएबल लगता है तो चैनल को बिना सोचे समझे सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।